नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Samratlover में। तो साथियों, आज का टॉपिक है परिवार और माँ, तीन भाई एक बहन की कहानी। एक गांव में एक सुखी परिवार रहता था। उस परिवार में तीन भाई और एक बहन थी। उनके माँ बाप उन चारों से बेहद प्यार करते थे, मगर बीच वाले बेटे से थोड़ा परेशान थे, क्योंकि बड़ा बेटा पढ़ लिख कर डॉक्टर बन गया था और छोटा बेटा अनपढ़ रहकर भी इंजीनियर बन गया था, मगर उनका बीच वाला बेटा बिल्कुल गवार और आवारा ही बनकर रह गया। अब अब उनके दो बेटे डॉक्टर और इंजीनियर ने शादी भी कर ली थी और कुछ महीनों बाद ही उनकी बेटी की भी शादी एक अच्छे घराने से हो गई थी, मगर बीच वाला बेटा अभी भी कुंवारा ही था, क्योंकि वो बिल्कुल अनपढ़ था और कहीं पर मजदूरी का छोटा सा काम करता था, इसलिए उसे शादी के लिए कोई भी लड़की नहीं मिल रही थी। उनके माँ बाप उससे बहुत परेशान हो चुके थे। अब जब भी उसकी बहन अपने मायके आती तो सबसे पहले डॉक्टर और इंजीनियर भाइयों के साथ मिलती थी, मगर बीच वाले भाई से वो बहुत कम मिलती थी, क्योंकि वो ज़्यादा पैसे नहीं दे पाता था, लेकिन फिर भी वो अपनी बहन से बहुत प्यार करता था। अब उनके पिताजी की बीच वाले बेटे से शादी किए बिना ही मृत्यु हो गई। उसकी माँ ने सोचा कहीं अब किसी के मुंह से बंटवारे की बात ना निकल आए, इसलिए अपने ही गांव की एक सीधी सादी लड़की से गंवार लड़के की शादी करवा दी। शादी होते ही ना जाने क्या हुआ, अब उसका अनपढ़ बेटा पूरा मन लगाकर काम करने लगा और पहले से कहीं ज़्यादा मेहनत करने लगा। अब तो उसे कोई भी दोस्त बुलाने आता तो वो यही कहता था कि भाई पहले तो मैं जैसे अकेला कमा कर खा लेता था, मगर अब मेरी शादी हो गई है तो मुझे अपनी पत्नी के लिए भी कमाना पड़ता है और कल को आने वाले बच्चों के लिए भी तो मुझे जोड़ना ही पड़ेगा, इसलिए दोस्त अब तो तेरे साथ नहीं घूम सकता। यह कहकर उसका गंवार लड़का सीधा अपने काम पर निकल जाता है और उसे दोनों भाई डॉक्टर और इंजीनियर आपस में यह बात करते हैं कि हम दोनों तो उस गंवार से कहीं ज़्यादा पैसे कमाते हैं, इसलिए हम सब घर और ज़मीन का बंटवारा कर लेते हैं और उस गंवार से अलग हो जाते हैं, क्योंकि अब वो हमारे बराबर कभी भी नहीं कमा सकता। इसलिए उन दोनों भाइयों ने अपनी माँ के लाख मना करने के बावजूद भी बंटवारे की तारीख तय कर दी और उन्होंने अपनी बहन को भी बुलवा लिया और अपने गंवार भाई से भी कह दिया कि आज तुम काम पर मत जाना, क्योंकि हम सब आज घर और ज़मीन का बंटवारा करेंगे। उसी वक्त उसकी बहन भी आ जाती है।
तभी गवार भाई कहता है कि तुम लोग बंटवारा कर लो, मुझे जो भी देना हो दे देना, मैं शाम को आकर अंगूठा लगा दूंगा। तभी उसकी बहन कहती, अरे बेवकूफ़, तू अनपढ़ ही रहेगा, ज़मीन का हिस्सा तो आमने सामने बैठकर ही होता है। तभी उसके दोनों भाई के बीच वाले गवार भाई को उल्टा सीधा कहते हैं। तब उसकी माँ भी उसे कहती है कि बेटा आज तू काम पर मत जा, बंटवारा तेरे सामने ही होगा तो ही अच्छा है। उसी वक्त वकील भी आ जाता है। तभी वकील कहता है कि आपका सारा हिस्सा मिलाकर दस बीघा ज़मीन और एक घर है। अब यह बताओ कि किसको कितना हिस्सा देना है, मैं उसी हिसाब से बंटवारे के कागज़ बना दूंगा। उसी वक्त उनका गवार भाई कहता है कि वकील साहब पाँच पाँच बीघा मेरे दोनों भाइयों के नाम लिख दो और ये जो हमारा मकान है ये मेरी बहन के नाम कर दो। तभी उसके दोनों भाई और बहन पूछते हैं। उस गवार की पत्नी अपनी सास से लिपट कर कहती है कि माँ से बड़ी वसीयत क्या होगी मेरे लिए। और उसी वक्त उसका गवार पति भी अपने माँ से लिपट जाता है। गवार बेटे की बहू के इसी प्यार ने ज़मीन की जायदाद को बंटवारे को एक सन्नाटे में बदल दिया। तभी बहन अपने गवार भाई के गले लगकर रोते हुए कहती है कि माफ़ कर दो भैया, मैं आपको समझ नहीं सकी। तभी उसका भाई कहता है कि मेरी कि मेरी प्यारी बहन, इस घर में जितना अधिकार हमारा है उतना ही अधिकार तेरा भी है। और रही बात बंटवारे की, तो बंटवारा नहीं करने से हमारा जीवन रुक तो नहीं जाएगा। क्यों करते हैं हम बंटवारा? क्या हम एक साथ मिलकर नहीं रह सकते जैसा बचपन में मिलकर रहते थे? एक साथ मिलकर रहने को ही तो कहते हैं एक अच्छा परिवार, और उस अच्छे परिवार को संभालती है एक माँ। तभी उसके दोनों भाई भी बहुत शर्मिंदा होते हैं और वो बंटवारे के सभी कागज़ को फाड़ देते हैं। और उस दिन के बाद से ही एक उनका परिवार खुशी खुशी एक साथ रहने लगा। तो दोस्तों, यह थी परिवार और माँ की एक सच्ची कहानी। धन्यवाद।